नमस्कार दोस्तों, हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में सभी केंद्रीय कर्मचारी है, अधिकारी हैं, उनके लिए है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। सरकार ने नए साल पर कर्मचारी को डबल गिफ्ट दिया है। जी हाँ दोस्तों, नौ लाख जो सरकारी कर्मचारी है उनको इसका फ़ायदा होगा। डबल गिफ्ट क्या है दोस्तों, वो हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताते हैं। इससे कर्मचारी हैं, लाखों कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, उसको इसका फ़ायदा होगा। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच के। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख रहे हैं दोस्तों, अभी अभी लेटेस्ट न्यूज़ निकल कर सामने आ रही है। लाखों सरकारी कर्मचारियों के लिए बड़ी राहत की खबर निकल कर सामने आई है। इनसे 9 लाख सरकारी कर्मचारी की सैलरी में बढ़ोतरी होगी। और इतना ही नहीं दोस्तों, सरकार ने जो इनकी रिटायरमेंट उम्र है उसमें भी इजाफा करने का फैसला किया है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने मंगलवार को वेतन संशोधन आयोग की सिफारिश में जो मद्देनजर रखते हुए सभी राज्य सरकार के कर्मचारियों के वेतन में वृद्धि की घोषणा की है। उन्होंने इन कर्मचारियों की रिटायरमेंट उम्र को मौजूदा अट्ठावन वर्ष से ज़्यादा करने का भी ऐलान किया है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, सरकार ने ये फैसला लिया है नए साल पर। दोस्तों कितनी बढ़ेगी सैलरी वो भी हम आपको बताते हैं। जो तेलंगाना राज्य के सरकारी कर्मचारी की सैलरी और रिटायरमेंट उम्र है उसमें कितनी बढ़ोतरी होगी, इस पर जो कोई फैसला नहीं आया है अभी तक और न ही इसमें कोई फैसला लिया गया है। लेकिन मगर संभावना बहुत जल्द इस फैसले पर जो इस पर फैसला है वो लिया जा सकता है। मुख्यमंत्री कार्यालय के एक अधिकारी के बयान के अनुसार हम आपको बताते हैं कि उसने क्या कहा गया है। रावत ने सभी सरकारी विभागों में जो रिक्तियों को जल्द ही भरने का फैसला लिया गया है, यानी राज्य में बहुत जल्द ही सरकारी नौकरियों के लिए भर्ती की जाएगी, ऐसा ऐलान किया गया है। दोस्तों आप सब जानते हैं कल ही नया साल शुरू होने जा रहा है और तेलंगाना के मुख्यमंत्री जिन्होंने केसीआर के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने अपने इस फैसले को सरकारी कर्मचारियों के लिए न्यू ईयर का गिफ्ट करार दिया है। बयान में कहा गया है दोस्तों कि मुख्यमंत्री ने जो मुख्य सचिव सोमेश कुमार की अगुवाई में एक आधिकारिक समिति की नियुक्ति की है और इसमें जो प्रमुख जो सचिव है उसमें राम कृष्ण राव और प्रमुख सचिव जल संसाधन विकास रजत कुमार को सदस्य के रूप में शामिल किया गया है।
और ये समिति इन फैसलों को लागू करने के लिए तौर तरीकों पर काम कर रही है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। पीस जो आरसी की रिपोर्ट का इसमें अध्ययन होगा। जनवरी के पहले सप्ताह में समिति के पे रिवीजन कमीशन की रिपोर्ट का अध्ययन करेगी सरकार और दूसरे सप्ताह में समिति कर्मचारी को यूनियन के प्रतिनिधियों से मुलाकात करेगी। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है कि वेतन वृद्धि का फायदा सभी कर्मचारी, अनुदान प्राप्त जो कर्मचारी, कार्य प्रभारी कर्मचारी और दैनिक वेतन कर्मचारी, पूर्णकालीन आकस्मिक कर्मचारी, अंशकालीन आकस्मिक कर्मचारी और पेंशनरों को इसमें मिलना चाहिए। इसमें जो समिति को सुझाव दिया है दोस्तों, जो बनाई गई समिति सरकार को वेतन सरकार का प्रतिशत कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की आयु में वृद्धि की सीमा और सेवा जो नियमों में संशोधन, पद उन्नति के लिए संशोधन नीति, जोनल सिस्टम आदि को लागू करने के लिए कानूनी समस्याओं को दूर करने के लिए अपनाई जाने वाली जो नीति की सिफारिश करेगी। बाद में स्टेट कैबिनेट जो बैठक करेगा और अंत में इसका फैसला लिया जाएगा। इसमें कितने प्रतिशत कर्मचारियों को लाभ होगा, कितने कर्मचारियों को इसका फायदा होगा, वो भी हम बताते हैं। कुल मिलाकर जो राज्य में वेतन वृद्धि के लिए नौ लाख छत्तीस हजार नौ सौ छिहत्तर कर्मचारियों को इसका फायदा होगा, यानी कि लगभग हम कहें कि नौ लाख कर्मचारियों को इसका फायदा होगा। अगर जरूरत पड़ी तो तेलंगाना राज्य सड़क परिवहन निगम पर जो वेतन वृद्धि के कारण वित्तीय बोझ को भी राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। सीएम ने यह भी घोषणा की है कि जो सभी खाली पदों की पहचान करने के बाद फरवरी में भर्ती कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, नए साल पर जो कर्मचारी को डबल गिफ्ट मिलेगा, जिसमें सैलरी और क्रम रिटायरमेंट उम्र को होगी ज़बरदस्त बढ़ोतरी। सरकार ने अभी अभी जो फैसला लिया गया है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।